हेलो बच्चों, I am Pulkesh Sharma, your physics mentor. आज हम सिस्टम ऑफ पार्टिकल का पार्ट 15 और जिसका नाम है examples of centre of mass, उसके बारे में चर्चा करेंगे। अगर सेंटर ऑफ मास का पहला पहला लेक्चर नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देखें, तभी काम बनना प्रारंभ होगा। चलिए शुरू करते हैं। इसको करते हैं नीचे और इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा ताकि काम बनना प्रारंभ हो जाए। सेंटर ऑफ मास की जो न्यूमेरिकल पार्ट होता है ना, वो थोड़ा सा लेंदी होता है, तो हम थोड़ा जल्दी करने की कोशिश करेंगे ताकि हमारी स्पीड भी इंक्रीज हो। Three particles each of mass m are placed at the corners of right angle as shown in figure of O A कितना है, ए दिया हुआ है, और ओ बी कितना दिया हुआ है, बी दिया हुआ है। The positions vector of the centre of mass is I and J unit vectors along X Y axis respectively. अगर मैं इसके कोऑर्डिनेट बताऊं आपको, ओरिजिन के लिए 0 0, कोऑर्डिनेट हम सीधा लेके चलेंगे, निकलवाएंगे नहीं, बहुत समय वक्त जाया हो जाएगा। एक्स के लिए ए ज़ीरो, इसके लिए वाई के लिए ज़ीरो बी, मतलब बी पॉइंट के लिए। चर्चा से वाकिफ हो, कोई परेशानी दुविधा दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, बोल रहा है हमें निकालिए एक्स सी एम निकालें पहले, ठीक है। X one Y one, X two Y two, X three Y three, क्या लिखेंगे, M one X one, M two X two, M three X three upon में M one plus M two plus M three. अरे ये क्या हो रहा है रे? अच्छा, एम वन की वैल्यू कितनी है, बोल रहा है three, each of mass M है, ठीक है, एम है तो लिखेंगे एम वन एक्स वन जीरो है बेटा जी, एम वन का एम आएगा बेटा जी। एम टू कितना है बेटा जी, एम ही है, एक्स टू कितना है, ए है, एम थ्री कितना है, एम है, एक्स थ्री कितना है, ज़ीरो है, और आप अपॉन में क्या चल रहा है, थ्री एम चल रहा है, because M plus M plus M कितना हो जाएगा, थ्री एम की बात करेगा। ये आएगा, एम से एम कट जाएगा, जीरो जीरो पार्ट हो जाएगा, तो ए एम अपॉन में आ जाएगा बेटा थ्री एम, कटेगा तो आएगा ए अपॉन थ्री। अच्छा, आप एक बात सुनिए जी, क्वेश्चन में साफ साफ बना के बोला हुआ है, here I and J are unit vector along X Y. तो अगर एक्स में निकाल रहे हो तो क्या लिखोगे, आई कैप का मल्टीप्लाई करना चाह रहे हो तो कर देंगे, बाद में फिर बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पहले वाई सी एम निकाल लेते हैं, थोड़ा सा इधर करना चाहूँगा मैं इसको ताकि वाई सी एम की बात करना स्टार्ट करें। वाई सी एम क्या आएगा बेटा जी, एम वन वाई वन, एक बार इस बार लिख लेते हैं, आ, आगे से नहीं लिखेंगे क्योंकि आप वाकिफ हो जाएंगे इस चीज़ों से, तो काहे दिक्कत करोगे।
एम वन कितना है, एम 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 कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो वाई वन कितना है, zero, Y two zero, Y three कितना है, बी। तो इन दोनों पार्ट को जीरो कर दे, चलेगा, चलो ठीक है। तो एम बी अपॉन में थ्री एम, इससे भी कट जाएगा। तो अगर हम बोलें बी बटा तीन, ये बेटा वाई सी एम आ गया। अगर एक्स सी एम और Y C M, X C M किस में आएगा, आई कैप में आएगा, वाई सी एम किस में आएगा, जे कैप में आएगा। तो हम बोलेंगे A I upon three plus B J upon three. तो हम क्या बोलेंगे बेटा, साफ साफ तो पूछा गया है ना, बोला गया है ना बेटा जी कि आई और जे में है एक्स और वाई, तो कहाँ दिक्कत कर रहे हो। तो क्या बोलेंगे, एक बटा तीन A I cap plus B J cap. Option check करो, मिल रहा है तो काम बन जाएगा। एक बटा तीन A I cap B J cap, option number A बिल्कुल करेक्ट है। वाकिफ हो, वाकिफ हो, सही बात है। चलिए हम आंसर नहीं देखेंगे, हमारा कोई मतलब नहीं है, मतलब आरसीएम तो बताया था आपको। चलिए एग्जाम्पल दो, बोला है the positions of centre of mass of a system of particle does not depend upon. किस पे डिपेंड नहीं करता सेंटर ऑफ मास सिस्टम, किस पे नहीं करता, फोर्सेस पे डिपेंड नहीं करता, फोर्सेस ऑफ द पार्टिकल बेटा एम पे तो करता ही है, पोजीशंस पे करता है, और डिस्टेंसेस पे तो बहुत मस्त था ये बात बोली थी। तो एक ही ऑप्शन बचता है, क्या है, फोर्सेस ऑन द पार्टिकल्स, इस पे डिपेंड नहीं करता। ध्यान रखना जी, डज नॉट लिखा है, ठीक है, डिपेंड नहीं लिखा, डज नॉट डिपेंड लिखा है। चलिए सही बात है। The positions of centre of mass system particle does not depend on the forces of the particle, चर्चा वाकिफ हो। एग्जाम्पल तीन, three particles of masses एक दो तीन kilogram are situated at the corners of equilateral triangle of side कितनी है, बी, साइड बी है जी। X Y plane with mass क्या है, एक kilogram at the origin and दो kilogram of the X axis. The coordinates of the centre of mass are. सुनिए जी, कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए एक, हम एक्स और एक्स एम और वाई सी एम निकालेंगे, पर इनके जो कोऑर्डिनेट्स हैं ए बी सी के, वो मैं सीधा डायरेक्ट लिख देता हूँ, बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाएगा जी, सही है। पहले के लिए जीरो जीरो ओरिजिन की बात करेंगे, जब बी साइड की बात करेंगे तो मतलब बी जीरो, और थर्ड वाले की जो बात करेंगे वो आएगा B by two B root three upon two या root three B upon two. चर्चा बराबर, ये याद कर लिया करो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये ऐसे ही याद पेपर में अगर आता है तो ऐसे ही करना पड़ता है। एम वन का वैल्यू एक दो और एम थ्री कितना है, तीन किलोग्राम, सही है, कोई दिक्कत परेशानी दुविधा नहीं होनी चाहिए। एक्सीएम पूछा है, आ जाओ मेरे साथ। M one X one zero, M two X two B, M three X three upon में कितना आएगा, सिक्स आएगा जी।
दो B plus three B upon two upon six, दो दूनी चार, चार और तीन कितना आएगा, सेवन बी अपॉन बारह, दो नीचे भी तो आएगा बेटा, अरे गजब बात कर रहे हो। वाई सी एम कितना आएगा बेटा जी, एम वन एक, वाई वन कहाँ गया, अरे कोऑर्डिनेट्स कहाँ गए भाई, जीरो। थोड़ा सा छोटा कर लें इसको ताकि परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, हटा रहे हैं इसको, एक X one Y one zero, M two दो, वाई टू कितना आएगा, जीरो आएगा, अरे भाई ये क्या हो गया, और थ्री कितना आएगा, तीन into B root three upon two और अपॉन में आएगा सिक्स। तो वाई सी एम आपका जी आएगा जीरो जीरो, ये आएगा बेटा जी three root three B upon में बारह। ये तो गजब सा आंसर आ रहा है यार भाई, सेवन बी अपॉन बारह, सेवन बी अपॉन बारह, three root three B upon बारह, हाँ ये आ रहा भाई, option number A is correct. ध्यान रखना जी, ऑप्शन बी चेक कीजिए जी, बिल्कुल सेम है पर आगे पीछे दिया हुआ है, गच्चा नहीं खाना, काम तरीके से होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं इन्होंने क्या किया, सेवन बी अपॉन बारह, three root three B upon बारह, आंसर हमारा सही। आगे निकालो। हाँ जी, एग्जाम्पल चार, लॉज ऑफ मोशन का फील आ रहा है, आ जाओ। If the system is released the acceleration of the centre of mass, acceleration the centre of mass का पूछा है, पहले इंतजार करते हैं, इसको थोड़ा ऊपर करते हैं। सुनिए जी हुआ क्या है, पहले हम एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम निकालते हैं, क्या आएगा पहले वो देखते हैं। ये आएगा बेटा weight M G three M minus M upon में टोटल मास कितना आएगा, मतलब जो लटक रहा है, हैंग कर रहा है वो आइए ये वैल्यू आएगा, अरे क्या हो गया रे, दो एम अपॉन चार एम, दो एम अपॉन में चार एम इंटू जी, कटा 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 कटा, कितना आएगा जी बाई फोर आएगा। ये आया सिस्टम का, ठीक है। हमें पूछा centre of mass of system, आ जाओ कैसे निकालते हैं, M one X one M two X two ये वो कर देंगे, क्या दिक्कत है। एम वन कितना है three M into G by four, अरे उससे तो वाकिफ हो ना, माइनस क्या आएगा M G by G by four आ रहा है क्या, दो आएगा ना बेटा, तभी मैं कहूँ ये क्या हो गया, दो दूनी चार, सॉरी जी बाई टू अपॉन में कितना आएगा फोर एम, बस और कुछ बच रहा है नहीं बच रहा। वो बेटा दो दूनी चार होता है, हमने चार ही लिख दिया था, चल कोई बात नहीं, हो जाता है कई बार। कितना आया three M G upon two minus M G upon two upon में फोर एम, ये कितना आया, दो नीचे भेज दो, दो एम जी अपॉन आठ, आठ एम, एम से एम कटा दो चौके आठ, जी बाई फोर ऑप्शन में है क्या? ऑप्शन नंबर ए इज पहला, बिल्कुल सही। आ जाओ वापिस, सिस्टम रिलीज है, थ्री एम का नीचे आएगा, नॉर्मल सी बात है, इस तरह बात कर सकते हो आप। और इस फॉर्म को हमने सिखाया हुआ आपको, three m minus M upon three M plus M into G की बात करते हैं, उस फॉर्म में लिखा। ये सिस्टम की बात कर रहा है एक्सेलेरेशन की, हमें सेंटर ऑफ मास के रिगार्डिंग बात करनी थी, उसके अकॉर्डिंग काम करना प्रारंभ किया। जी बाई फोर आपका आंसर है। एग्जाम्पल नंबर पाँच क्या बोला है, the centre of mass of three bodies each of mass एक kilogram, M one M two M three एक किलोग्राम के। लोकेटेड पॉइंट्स क्या हैं, एक्स वन कितना है जीरो जीरो तीन जीरो जीरो चार, X one Y one X two Y two X three Y three, चर्चा बराबर है, बराबर होनी चाहिए। एक्स वाई प्लेन पूछ रहा है, मतलब एक्स सी एम और वाई सी एम की बात करना चाह रहा है। आ जाओ, जो चाह रहा है उसको कहो चाहने दो। एम वन कितना है एक एक एक, तो लिखे ना तो चलेगा, चलेगा, चलो ठीक बात है। जीरो प्लस जीरो, अरे जीरो क्यों, तीन, I am so sorry, ठीक है। X two Y two X three कितना है जीरो, ओके कितना आएगा तीन, ठीक है। अरे यार क्या कर रहे हो, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। कैसे बोला, अरे मुंह से बोला रे। अरे बेटा ऑप्शन एक यही तो आ रहा है, वाई सी एम निकालो चार बटा तीन ही आएगा। मजदूरी करोगे कर लो, कोई मतलब नहीं है। एम वन एक, Y one zero, M two एक, Y two zero, M three एक, वाई टू वाई थ्री चार, अपॉन में एक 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 तीन, चार बटा तीन आंसर। ऐसे क्वेश्चन देखो अभी सवाल उठा सकते हो पर NEET में काहे उठाओगे, मतलब कहने का मतलब ऑप्शन मिला सही करेक्ट करो आगे, पांच सेकंड नहीं लगेंगे, दो सेकंड में काम हो जाएगा। और कोई ऑप्शन मैच ही नहीं कर रहा, डी कर रहा था, चलो ठीक बात हो गया, दो पेजों में किया हमने, दो लाइनों में कर दिया, चलो कोई नहीं, उससे क्या फर्क पड़ता है। अच्छा question, particles of mass M two M three M N M grams are placed on the same line at distance L two L three L N L centimetre from a fixed point. The distance of center of mass of particle from the fixed point in centimeters is. चलिए शुरू करते हैं, पहले इसके आ, देखते हैं options. Two N plus one L upon three, L N plus one, N N square plus one L upon two, D छोड़ो क्या मतलब है पढ़ने का, आ जाओ। हम्म, कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल है। श्रेणी समांतर श्रेणी गुरुत्व जो हमें पढ़ी हुई है वो करना है काम। क्या करना है देख, M one X one M two X two, M three X three and so on, upon में M one plus M two and so on. चर्चा से वाकिफ हो, चल सही बात है। एम वन कितना है एम, एक्स वन कितना है एल, इसको मैं हाईलाइटेड कर देता हूँ एक बार ना, अरे यार एल दो एम दो L three M three L dash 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 कहां तक, एन एम और एन एल। अब एक बात चर्चा देख, अपॉन में क्या आएगा बेटा जी, M one M two M three M four, मतलब एम वन कितना एम, दो एम थ्री एम फोर एम। अरे मतलब आपको बताने की आवश्यकता है, यहाँ पे आप बोलोगे सर फोर एम लिख दिया ऊपर नहीं लिखा, बताने की आवश्यकता थी इस बता दिया। अब देखो M L L L M M सारों में कॉमन आ रहा है, तो एम एल कॉमन निकालो, एक चार नौ सोलह पच्चीस, ऐसे आगे श्रेणी बढ़ती जाएगी। ये क्या आएगा, एम एल निकल गया एन स्क्वायर, ऊपर कर इसको, ये आएगा एम कॉमन आएगा एक दो तीन डैश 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 कहां तक, जहां तक आगे चलेगा, सही है। इस फॉर्म के लिए एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, आगे आगे डैश डैश स्क्वायर। इस फॉर्म के लिए फॉर्म बनाई हुई है, क्या बनी है वो, काट सकते हो एम को M, L N N plus one two N plus one upon में छह, और इसका क्या आएगा एक दो तीन चार पांच डैश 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 एन तक, N N plus one upon two की बात करें। पढ़ाई हुई है बेटा, काट पाट, ठीक है, दो तीन छह आ जाएगा। वैल्यू आएगी two N plus one upon में थ्री एल, ऑप्शन नंबर शायद बी देखा था मैंने ऐसा, two N plus one L, अरे नहीं पहला ही है, अरे कैसी बातें करते हो, सही बातें करते हो, चल ठीक बात, देखना चाहोगे देख लो, कोई बाकी मतलब नहीं है देखने का। चलिए सातवां प्रश्न बोला है दो पार्टिकल्स ऑफ मासेज एक और तीन have positions vector two I three J four K minus two I three J minus four K. तो ये थ्री डी जे है जो, और डी जे का थ्री जे है जो फोर के माइनस का है, ये प्लस का है थ्री, ठीक है। और centre of mass position vectors दिए हैं, M one X one M two X two निकालना है, निकालने की परेशानी कर सकते हो तो करो, जल्दी स्टार्ट करो, काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। M one X one R one लिखेंगे, पोजीशन वेक्टर दिए हुए हैं, M two R two upon में ये करके दिखाओ, आ जाओ। एम वन कितना है? एक, आर वन कितना है? वो रहा दो आई तीन जे चार के, करेक्ट है। प्लस लगाओ, तीन लगाओ और मल्टीप्लाई करो। थोड़ा सा स्पेस मांगता है, चलो कोई नहीं। Minus two I plus three J minus four K, correct है। थोड़ा ऊपर लिख दिया, माफी चाहते हैं। अपॉन में क्या आएगा? चार आएगा। दो I plus three J plus four K minus six I plus नौ जे माइनस बारह के। अरे कैसी बात कर रहे हो, अपॉन चार। अरे यार सही तो है। माइनस चार आई नौ और तीन बारह जे, प्लस नहीं आएगा माइनस आएगा और भी आएगा आठ का के का। ऑप्शन नंबर माइनस का आई प्लस का थ्री जे और माइनस का टू के। ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल करेक्ट। अरे मजदूरी करेंगे, रुको अभी, ऐसे क्यों कर रहे हो। माइनस आई कैप प्लस तीन जे कैप माइनस का दो के कैप। अरे बेटा जी डिवाइड कर दिया चार का और कुछ भी नहीं किया, और ऑप्शन नंबर सही है डी, करेक्ट है। अब तो सेंटर ऑफ मास से तो मास से भी बिल्कुल वाकिफ हो जाओगे, अब कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। ये रहा आपके सामने एग्जाम्पल नंबर आठ, आखिरी प्रश्न आपके सामने है। Figure shows position and velocities of two अरे ये क्या हो रहा है, two particles moving under the mutual gravitational attraction in the space of time T zero. मतलब ये जो दोनों हैं ये आपस में क्या कर रहे हैं, अट्रैक्शन कर रहे हैं, पर डायरेक्शन अलग अलग है, चेक करना। The positions of centre of mass after one second, एक सेकंड के बाद। सुनिए जी, कोई भी एक्सटर्नल फोर्स वर्क कर रहा है? नहीं कर रहा, मतलब एफ एक्सटर्नल की जो वैल्यू है वो कितनी है, जीरो है। मतलब इसकी बात करना चाहोगे तो जीरो करोगे, ठीक है। वेलोसिटी निकालोगे सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, पोजीशन भी निकालेंगे। क्या आएगा, दो इंटू आठ माइनस, अब दोनों ऑपोजिट चल रहे हैं, दो इंटू तीन अपॉन में आ, दो और दो, सॉरी दो और तीन पाँच। हाँ हाँ क्या दिक्कत कर रहे हो, क्या आएगा, आठ दूनी सोलह माइनस छः अपॉन पाँच, तो कितना आएगा दो। अच्छा अब एक ध्यान रखना जी, एक्स की बात चल रही है तो आई कैप अगर आप लगा दोगे तो कोई परेशानी नहीं आएगी। आई कैप लगाने का सिर्फ एक ही मतलब है, आपको डायरेक्शन बता रहे हैं, पर वीसीएम कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट बता दिया ना सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, तो वीसीएम तो कांस्टेंट पक्का ही है, तो इसको दो भी लिख सकते हो, सही बात है। अब हमें चाहिए पोजीशन चाहिए सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में, एक्ससीएम चाहिए मांगता है, तो क्या आएगा, दो इंटू दो चार, एम वन एक्स वन बेटा दो मीटर दो किलोग्राम प्लस एम टू बारह इंटू तीन अपॉन में क्या आएगा, दो प्लस तीन पाँच, क्या दिक्कत कर रहा है, चार और छत्तीस चालीस, चालीस अपॉन पाँच आठ है चालीस, आठ मीटर की बात कर रहा है। आठ तो इसकी बात कर रहा है और दो इसकी बात कर रहा है, क्योंकि वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट, तो आठ और दो कितना आ जाएगा, पोजीशन कितनी आ जाएगी, x बराबर में आठ प्लस दो दस मीटर की पोजीशन आ जाएगी मेरे हिसाब से। तो आपके हिसाब से कितनी आएगी आप देख लो, अरे यही आएगी, क्यों दिक्कत कर रहे हो ऐसे, बच्चा काहे परेशान हो रहा है, आजा मेरे साथ। देख एफ एक्सटर्नल, क्योंकि साफ साफ बोला है ग्रेविटेशन अट्रैक्शन म्यूचुअल है, जीरो है, हमने वीसीएम फाइंड किया वो हमारा आया दो आई कैप, दोनों के बीच में माइनस क्योंकि ऐसे आ रहे हैं। दूसरी बात करेंगे एक्सीएम निकालेंगे तो ये आया हमारा आठ मीटर, तो टोटल की बात करेंगे ये कांस्टेंट है तो आई हट जाएगा, तो आठ प्लस दो कितना आएगा, दस मीटर की बात करना प्रारंभ करेगा। आपके सामने आपका आंसर है। सेंटर ऑफ मास की बात कर रहा है, वीसीएम कांस्टेंट कर रहा है, दो मीटर मूव करेगा। उम्मीद करते हैं लेक्चर समझ आया होगा, पसंद आया होगा, बराबर काम कर रहे हैं, बराबर पढ़ाई कर रहे हैं, घर वालों की बात मान रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही, सभी को all the very best and thank you very much.